प्यारे बच्चों, हमने प्रीवियस वीडियो में आपको एक इंपॉर्टेंट टॉपिक कराया था, हाइगेंस सिद्धांत पर परावर्तन के नियमों की व्याख्या। अब हम अपने सेकंड वीडियो में सेकंड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन करवा रहे हैं, हाइगेंस के सिद्धांत पर अपवर्तन के नियमों की व्याख्या। अब हम अपवर्तन पढ़ने हैं तो पहले अपवर्तन के बारे में जान लें होता क्या है। जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो अपने पथ से विचलित हो जाती है। जब प्रकाश की किरण एक माध्यम से दूसरे माध्यम में जाती है तो अपने पथ से क्या हो जाती है? विचलित हो जाती है। इस घटना को प्रकाश का अपवर्तन कहते हैं। कैसे देखो, ये प्रकाश की किरण आ रही है, ठीक है। अब ये वायु से जल में आ रही है, ये विरल माध्यम है और जल क्या है? सघन माध्यम है। तो यह अभिलंब की ओर झुक जाएगी, अपने पथ से विचलित होगी। अगर ये सघन माध्यम से विरल माध्यम में जाएगी तो अभिलंब से क्या हो जाएगी? दूर हट जाएगी। ये कौन सा कोण है? आपतन कोण। ये कौन सा कोण है? अपवर, अपवर्तन कोण। ये कौन सी किरण कहलाएगी? आपतित किरण, आपतित किरण। और ये कहलाएगी अपवर्तित किरण। ये आपतन कोण और ये अपवर्तन कोण, और ये क्या आपका? अभिलंब। तो इसमें कितने नियम है? दो नियम है। आपतित किरण, अपवर्तित किरण तथा अभिलंब तीनों एक बिंदु पे मिलने चाहिए, मिल रहे हैं। दूसरी चीज, आपतन कोण की ज्या किन्हीं दो माध्यमों के लिए आपतन कोण की ज्या तथा अपवर्तन कोण की ज्या का अनुपात एक नियतांक होता है, जिसे नियतांक जिसे अपवर्तनांक कहते हैं, और इसे स्नेल का नियम भी कहते हैं। किसका नियम? स्नेल का नियम। किन्हीं दो माध्यमों के लिए आपतन कोण की ज्या तथा अपवर्तन कोण की ज्या का अनुपात एक नियतांक होता है, जिसे क्या कहते हैं? अपवर्तनांक कहते हैं। और यही स्नेल का नियम है। इसी नियम को हमने प्रूव करना है। अब इसी नियम को हमने प्रूव करना है तो हम क्या करेंगे, एक प्रकाश की किरण से काम नहीं चलेगा, हम दो समानांतर प्रकाश की किरणें लाएंगे और उनके बाद बीच में भी बहुत सारी प्रकाश की किरणें होंगी। देखिए, हमारे पास एक्स वाई एक बाउंड्री है जो दो माध्यमों को विभक्त करती है, ठीक। दो प्रकाश की समानांतर किरणें आ रही हैं, दो प्रकाश की समानांतर किरणें आ रही है, पहली और ये दूसरी।
जब प्रकाश की किरण ए बिंदु पर पहुंची थी पहली, इस माध्यम में इनका वेग we one है, तो ये प्रकाश की किरण कहां पे पहुंची थी? बी बिंदु पर, दूसरी वाले। तो ये आपका आपतन कोण हुआ आई, तो ये कोण भी आई हो जाएगा। हमने परावर्तन वाले में इसे बहुत ज्यामितीय तरीके से समझाया था। ये कोण कितना है हमारा? नब्बे डिग्री। ए बी क्या हो जाएगा हमारा? आपतित समतल तरंगाग्र। इसका मतलब क्या है? ए बी, ये नहीं है कि मैंने ये बताया ए और बी के बीच में बहुत सारी प्रकाश की किरणें समानांतर आ रही है, हमने दो किरणें ले ली, उनके बीच में किरणें, जब ए बी पे पहुंचेंगी तो ए बी सम, आपतित समतल तरंगाग्र हो जाएगा, इसमें जितने भी कण होंगे स्रोत की तरह कार्य करेंगे और प्रकाश को आगे भेजेंगे। अब साहब प्रकाश को उन्होंने आगे भेजा, ये प्रकाश यहां पहुंचा क्योंकि यहां पे हमारा विरल माध्यम है जिसका अपवर्तनांक म्यू वन है, और यहां पे हमारा सघन माध्यम है जिसका अपवर्तनांक कितना है? म्यू टू है। जब ये प्रकाश की किरण डी बिंदु पर पहुंची, कहां पे पहुंची? डी बिंदु पर, यहां बना देते हैं डी बिंदु, तब ये प्रकाश की किरण बी से सी तक पहुंची, ये क्या हुई? अपवर्तित हुई। ये कोण आर है तो ये भी ज्यामितीय विधि से कोण क्या हो जाएगा? आर हो जाएगा। बी से सी तक जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से में बी से सी तक पहुंची, तब प्रकाश की किरण ए से डी तक सघन माध्यम में पहुंची। देखिए जब प्रकाश की किरण विरल माध्यम से सघन माध्यम में जाती है ना, तो क्या होता है बेटा उसमें? ये इसकी चाल कम हो जाती है, इसने ज्यादा दूरी तय करी है, इसने उसके तुलना में कम दूरी तय करेगी, चाल कम हो जाएगी तो दूरी भी कम हो जाएगी, पर समान समय में समान समय में प्रकाश की किरण बी से सी तक पहुंच रही है और उसी समय में प्रकाश की किरण ए से डी तक पहुंच रही है। ये कोण कितना हो गया? नब्बे डिग्री। अब एक एक त्रिभुज लेंगे हम, त्रिभुज ए बी सी में साइन आई, आई ये आधार है, ये लंब है, ये विकर्ण है, ये आधार है, तो sine I B C upon A C, B C क्या हो जाएगा आपका? दूरी, वेग गुणा समय अपॉन ए सी।
त्रिभुज एडीसी में साइन are किसके बराबर हो जाएगा? साइन are, sine are, ये आधार, ये लंब और ये विकर्ण, ये आधार है, तो sine R A D upon A C, A D upon A C, A D दूरी है, वेग कितना है इस माध्यम में, वेग कितना ले रहे हैं हम, we to, कितना हो जाएगा V two into T upon A C. ये समीकरण एक और ये समीकरण दो, समीकरण एक भाग समीकरण दो, sine I upon sine R क्या बचेगा आपका, V one T upon A C, V two T upon A C, क्या बचा आपके पास, V one upon V two. एक सूत्र होता है, तो यहां पे मैं सूत्र, यहां पे सी डी क्या हो जाएगा आपका, अपवर्तित, अपवर्तित समतल तरंगाग्र। एक सूत्र की बात कर रहा हूं, mu is equal to C by V, V is equal to C by V is equal to C by mu. यह अपवर्तनांक वाला सूत्र आप जानते होंगे। तो we one कितना हो जाएगा, C by mu one, V two कितना हो जाएगा, C by mu two, ये क्या हो जाएगा, mu two upon mu one. तो आपका sine I upon sine R क्या आ गया आपका, वन म्यू टू। यही किसका नियम है, स्नेल का नियम। किसका नियम है, स्नेल का नियम। तो जो सीडी था हमारा कैसा होगा, अप्रकाश की किरण अपवर्तित होकर आ चुकी दूसरे माध्यम, सीडी को कहेंगे अपवर्तित समतल तरंगा। तो इसमें आपकी आपतित किरण, अभिलंब और अपवर्तित किरण एक ही बिंदु पे मिल रही है, पहला नियम की व्याख्या होगी। दूसरा हमने गणितीय रूप में सिद्ध कर दिया, sine I upon sine R का मान किसके बराबर है, वन म्यू टू के बराबर है। बच्चों ये बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। मैंने बोर्ड में जैसे हम एनालिसिस करते हैं तो ये हमेशा या तो ये परावर्तन का नियम या अपवर्तन का नियम हमेशा आता है। तो ये जिसने बच्चे ने पहली वीडियो नहीं देखी है ना मेरी, इससे पहली वाली, वो वीडियो परावर्तन के नियम की व्याख्या जरूर देख ले बेटा।
बेटे मेरी कोशिश है जितने भी महत्वपूर्ण प्रश्न हैं उन्हें डिटेल में अच्छी तरह से एक्सप्लेन करके साधारण सरल भाषा में आपको वीडियो के रूप में प्रस्तुत कर सकूं। कोशिश जारी है मेरी, मैं लगातार कोशिश कर रहा हूं। मेरी कोशिश पसंद आ रही है तो मैं वीडियो को लाइक करिए ना, और सब्सक्राइब नहीं किया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। देखिए अपने साथियों से भी शेयर कीजिए, ये बोर्ड में आने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न है, हो सकता है आपकी आपके शेयर करने से उनको समझ में आ जाए और वो आपको ही दुआएं दें। बहुत बहुत धन्यवाद।